नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Banking update में। I hope कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सबसे पहले सभी कैंडिडेट को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। आज से नवरात्रि शुरू हो चुकी है। माता रानी आप सब पे कृपा करें और साथ ही साथ आप सभी का इस साल बैंक में सिलेक्शन हो जाए। ठीक है दोस्तों, आज की करंट अफेयर्स को लेकर थोड़ा सा माफ़ी चाहते हैं, लेट हो गए हैं, बट चलिए फिर भी कॉन्टिन्यूटी के साथ अपनी चीज़ों को आगे बढ़ाते हैं। तो आज का हमारा दिन है, मतलब आज हमारा तारीख है 26 September और 26 September से जितनी भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर बनेगी वो हम लोग आज इस वीडियो में समझेंगे। चलिए पहले नंबर पर पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, अंत्योदय दिवस। अंत्योदय, अंत्योदय दिवस 2022 में कब मनाया गया? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है हमारा 25 September. 25 September को अंत्योदय दिवस को मनाया गया है। चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं ये किसके, यहाँ पर 25 सितंबर यानी 25 सितंबर यानी कल ये दिवस मनाया गया है। अंत्योदय दिवस पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जन्म दिवन, जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय भारतीय जनसंघ के संस्थापक में से एक थे। ठीक है, तो यहाँ पर देख लेते हैं, ये हैं माननीय पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी। इनका जो जन्म है वो 25 September 1916 को हुआ था, नगला चंद्रबन, मथुरा, यूनाइटेड प्रोविंसेस। और इनकी जो मृत्यु है वो 11 फरवरी 1968 को 51 साल की एज में हो गई थी। ठीक है, मुगल सराय में। तो अंत्योदय का अर्थ होता है गरीबों का उद्धार करने वाला। देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और ये आपको अच्छे से समझना भी चाहिए। अंत्योदय का अर्थ होता है गरीबों का, गरीबों का उद्धार करने वाला। चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, पंजाब के किस हवाई अड्डे का नाम शहीद भगत सिंह के नाम पर रखा जाएगा? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, चंडीगढ़ हवाई अड्डा। ठीक है, चलिए थोड़ा सा समझ लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपके सामने ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, चंडीगढ़ हवाई अड्डा। ठीक है, पंजाब यहाँ पर क्या है, पंजाब है, पंजाब स्टेट में आता है। पंजाब की कैपिटल क्या है, चंडीगढ़ है। गवर्नर कौन है भाई, बनवारी लाल पुरोहित। चीफ मिनिस्टर हैं भगवंत मान, जो कि आम आदमी पार्टी से बिलोंग करते हैं। ठीक है, चलिए, कौन सी ऑटोमोबाइल कंपनी वाहनों की आपूर्ति करने में असमर्थ है ब्रांडिंग बैज, ब्रांडिंग बैज की कमी होने के कारण? तो इसका सबसे अच्छा ऑप्शन, मतलब सही ऑप्शन क्या है, वो है आपका डी, फोर्ड। आप सभी को मालूम है कि फोर्ड कंपनी की जो इंडिया में डीलरशिप थी वो सारी पूरी बंद हो चुकी है, कैंसिल हो चुकी है और ये आपूर्ति करने में असमर्थ हैं। ठीक है, तो फोर्ड के बारे में थोड़ा सा यहाँ पर समझ लेते हैं। फोर्ड कंपनी जो है इसके सीईओ हैं जिम फेरले, फाउंडर हैं हेनरी फोर्ड। ये फाउंडेड हुई थी 16 जून 1903 को यूनाइटेड स्टेट में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है डरबन, यूनाइटेड स्टेट। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पीएम मोदी को किस राज्य के शब्दकोश हेमकोश की एक प्रति प्राप्त हुई जो ब्रेल लिपि में लिखी हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी असम। चलिए थोड़ा सा समझ लेते हैं, असम की बात कर लेते हैं। यहाँ पर आप ये इमेज देख सक यहाँ पर आप ये इमेज देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए ये असम है, ठीक है। इसकी कैपिटल क्या है? दिसपुर। चीफ मिनिस्टर कौन है भाई? हेमंत बिस्वा शर्मा। पॉपुलेशन है 3.09 करोड़ 2012 की जनगणना के मुताबिक। और लैंग्वेज है यहाँ की आसामी लैंग्वेज। गवर्नर है जगदीश मुखी। यहाँ पर आप ये इमेज देख सकते हैं, जब ये पूरा मतलब हो रहा था, आ, मतलब ये जो आपके सामने इवेंट हो रहा था, तो ये उसी दौरान की ये तस्वीर है, ठीक है। और बाकी यहाँ पर ये असम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आप सभी को पढ़ने हैं, जो मैं हर पिछले कई दिनों से कवर मतलब असम से रिलेटेड करंट अफेयर में कवर करता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। कौन सा शहर आईसीसी वर्ल्ड चैंपियनशिप फाइनल की मेजबानी करेगा 2023 और साथ ही साथ 2025 में भी? तो इसका सही ऑप्शन है बी लंदन, ठीक है। चलिए थोड़ा सा समझ लेते हैं लंदन के बारे। देखिए सबसे पहले नंबर पे आईसीसी के बारे में, यहाँ पर लंदन ऑप्शन इसका सही है। आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिलिंग, ये इसका लोगो है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। हेडक्वार्टर इसका है दुबई, यूनाइटेड अरब यूनाइटेड अरब में, ठीक है। मोटो है इसका क्रिकेट फॉर गुड, फाउंडेड 15 जून 1909 और चेयरमैन है इसके जॉर्ज बैर्जले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। IIFL wealth Hurun India rich list 2022 के अनुसार भारत की सबसे अमीर महिला कौन है? तो इसका सही आंसर है फाल्गुनी नायर, ठीक है। आईआईएफएल के अनुसार जो सबसे अमीर महिला है वो है फाल्गुनी नायर। अब यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं, फाल्गुनी नायर इसका सही आंसर है। फाल्गुनी नायर एक भारतीय व्यवसायी और ब्यूटी स्टार्टअप नायका की फाउंडर हैं, ठीक है। यहाँ पर भारत के सबसे अमीर इस टाइम पे व्यक्ति कौन है भाई? गौतम गौतम अडानी जी हैं, जिन्होंने मुकेश अंबानी को भी पीछे छोड़ के इस टाइम पे सबसे हाईएस्ट इंडिया में रिचेस्ट पर्सन है, ठीक है। तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम ने अपनी संपत्ति पूरे भारत में कितनी घोषित करी है? तो इसका सही ऑप्शन है पचासी हजार सात सौ पाँच करोड़ रुपए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तिरुमाला वेंकटेश्वर टेम्पल इन आंध्र प्रदेश, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये इसकी इमेज है, ठीक है। ये कहाँ स्थित है भाई दोस्तों? ये आंध्र प्रदेश में है और पचासी हजार सात सौ पाँच करोड़ रुपए इन्होंने अपनी संपत्ति जो है वो बताई है। अब आप सभी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताइएगा कि इस टाइम पे आंध्र प्रदेश के गवर्नर और साथ ही साथ चीफ मिनिस्टर वहाँ पर कौन है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ तो अभी हाल ही में आरबीआई ने लक्ष्मी कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है, ये कहाँ पर स्थित है?
देखो सबसे पहले ये देख लो, लक्ष्मी कोऑपरेटिव बैंक, ठीक, ये कहाँ स्थित है भाई? सोलापुर में। सोलापुर में ये बैंक है और आरबीआई ने अभी हाल ही में इसका जो लाइसेंस है वो रद्द कर दिया है। थोड़ा सा आरबीआई के बारे में जान लेते हैं। इसको रेगुलेटरी बॉडी बोला जाता है, ठीक है। और यहाँ पर आप इसका ये लोगो देख सकते हैं, इसके गवर्नर हैं। आरबीआई मतलब आप समझ सकते हो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, बैंकों का बैंक। गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, फाउंडेड 1 अप्रैल 1935 कोलकाता। और इसका जो रिजर्व है वो डॉलर में five eight eight point three zero billion, ठीक है। करेंसी क्या है भाई? इंडियन रूपी, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखते हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले भारतीय बल्लेबाज कौन हैं? तो इसका सही ऑप्शन है रोहित शर्मा। और इन्होंने कितने छक्के लगाए हैं? एक सौ छिहत्तर छक्के जो हैं अभी तक टी ट्वेंटी में रोहित शर्मा लगा चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं और यहाँ पर देखते हैं ए पी ओ ए का गठन किया गया है, इसमें कितने देश आते हैं? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है आपका फाइव। इसमें जो है पांच देश आपके आते हैं। ए पी ओ का मतलब क्या है, थोड़ा सा पहले इसको देख लेते हैं और पांच ऐसे कौन-कौन से देश हैं जो आते हैं। तो ए पी ओ का मतलब है एशिया पैसिफिक ऑयल अलायंस, ठीक है। पांच कंट्री कौन-कौन से हैं जिसमें आपका इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल, ये पांच देश जो हैं इसमें सम्मिलित हैं। साथ ही साथ जो इसके चेयरमैन हैं वो अतुल चतुर्वेदी जी हैं। किस बैंक के एमडी एंड सीईओ ने हैदराबाद में हैकिंग लैब का उद्घाटन किया? तो इसका सही ऑप्शन है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। चलिए नेक्स्ट, और यहाँ पर थोड़ा सा समझ लेते हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, ध्यान से देखेंगे, ये इसका लोगो है। यहाँ पर क्या है, जो इसके सीईओ हैं वो ए मैनी मैखलाई है, हेडक्वार्टर मुंबई में, फाउंडेड 11 नवंबर 1919 मुंबई, ठीक है। चलिए छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों के फाइनल मुकाबले में किस राज्य के पुरुष टेबल टेनिस टीम ने स्वर्ण पदक जीता है? तो यहाँ पर इसका जो सही ऑप्शन है वो है भैया स्टेट गुजरात, ठीक है। गुजरात के बारे में समझ लेते हैं तो यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं आचार्य देवव्रत, कैपिटल है गांधीनगर और चीफ मिनिस्टर हैं भूपेंद्र भाई पटेल। यहाँ पर देखो सब्सिडी के साथ सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला पहला राज्य कौन है? गुजरात। गुजरात के मुख्यमंत्री इफ्को नैनो यूरिया छिड़काव योजना शुरू की इन्होंने है। गुजरात पुलिस ई फायर प्रणाली का उद्घाटन अमित शाह ने किया और स्टील स्लैग से बनी भारत की पहली सड़क का जो उद्घाटन है वो भी सूरत यानी गुजरात में हुआ। भारतीय समाचार पत्र एजेंसी का अध्यक्ष जो है किसे निर्वाचित किया गया है? तो यहाँ पर जो आपके सही ऑप्शन है वो है के राजा प्रसाद रेड्डी, ठीक है। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत की सबसे बड़ी समाचार एजेंसी है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया।
स्थापना कब हुई है भाई इसकी? 27 अगस्त 1947 को, और कार्य प्रारंभ जो है वो 1 फरवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ। ठीक है, तो आज की ये इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स थी, आप सभी के लिए बेनिफिट रहेगी, उम्मीद यही करता हूँ। अच्छे से इसको रिवाइज करिए। Banking update पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब जरूर करिए। बाकी आगे करंट अफेयर्स को लेकर डेली सुबह सेवन ए एम पर देखिए। आज के लिए दोस्तों मैं फिर से एक बार आप सभी से माफ़ी चाहता हूं क्योंकि आज की थोड़ा करंट अफेयर लेट हो गई, बट कल से सारी चीज़ें अपने टाइम पे रहेंगी। सुबह सात बजे आपको लाइव फिर से हम मिलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you, have a nice day.